Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu Complete Newspaper Analysis for 29th of October 2020. तो 29 अक्टूबर 2020 का the Hindu newspaper analysis देखेंगे। बिफोर we start, नीचे कमेंट और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक्स मिल जाएंगे हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स की, टेलीग्राम ग्रुप की, इंस्टाग्राम पेज की, तो आप वहां पे हमको ज्वाइन कर सकते हैं। हम कुछ ना कुछ उसमें अपलोड करते रहते हैं। अगली चीज़ ये कि अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो please do like the video and do share it also, है ना। तो दो चीज़ आप कर सकते हैं अगर आप चाहें तो, do like and do share it also. जो वीडियो के नोट्स हैं वो अवेलेबल है टेम्स I S dot com पे, जो हमारी वेबसाइट है टेम्स I S dot com में, हमारी वेबसाइट में आप जाकर के सारे नोट्स पढ़ सकते हैं। Let's start with the questions first. पहले आज के क्वेश्चंस देखते हैं, तीन नई चीजें सीखने की कोशिश करेंगे। शाहिद बेहस्ती पोर्ट, शाहिद बेहस्ती पोर्ट इनमें से कहां लोकेटेड है, न्यूज में रहता है। Options are A Caspian Sea, B Persian Gulf, C Gulf of Oman या D Mediterranean Sea. Shahid Beheshti port इनमें से कहां लोकेटेड है? This is question number 1। चलो इसका आंसर भी मैं साथ में बताता जा रहा हूं आपको। इसका जो आंसर है करेक्ट वो है गल्फ ऑफ ओमान। एक्चुअली ये लोकेटेड है चाबहार पोर्ट के पास और चाबहार पोर्ट से ही रिलेटेड है ये। इसके दो पार्ट है चाबहार पोर्ट में, एक है आपका शाहिद बेहस्ती पोर्ट कहा जाता है उसको, ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन मैंने पूछा skill India app, skill India app इनमें से कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च किया है? Options are A ministry of education, B ministry of science and technology, C ministry of commerce and industry या D ministry of skill development and entrepreneurship. तो ये क्वेश्चन नंबर 2 है। स्केल इंडिया ऐप लॉन्च किया गया है ministry of skill development and entrepreneurship द्वारा। इसका मैं थोड़ा आपको बताता हूं फुल फॉर्म क्या है। स्केल का फुल फॉर्म है skill certification assessment for leather employees. Okay, ये एंड्रॉइड ऐप है, skill certification assessment for leather employees, ये याद रखिएगा स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप द्वारा लॉन्च किया गया है। अगला जो सवाल है वो है M A C X six four seven eight, M A C S six four seven eight recently news में था, आपको बताना है ये क्या है। ऑप्शंस कह रहे हैं, पहला it's a new wheat variety with significantly high yield, एक नई वीट वेराइटी है जिसकी बहुत ज्यादा हाई यील्ड है। दूसरा कह रहा है कि a new potentially habitable earth size exoplanet, C है a supersonic missile system developed by Pakistan, या डी है world's fastest super computer being deployed against the corona virus. तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है A, it's a new wheat variety with significantly higher yield. तो एक ये न्यू वीट वेराइटी है जिसकी यील्ड बहुत ज्यादा है, तो क्या आपको याद रखना है, it's a new wheat variety with significantly higher yield. तो this these were the three questions. I hope कि आपको इन तीन क्वेश्चंस में, अ, सीखने समझने के लिए मिला होगा, काफी कुछ नया जानने के लिए मिला होगा। स्टार्ट करते हैं आज का, अ, मैप ऑफ the day से हम स्टार्ट करेंगे। तो आज जो मैप ऑफ the day है वो मैंने लिया है फ्रांस वाला रीजन, जो कल मैंने आपको जिसका पॉलिटिकल दिखाया था उसका आज आपको फिजिकल पोर्शन दिखा रहा हूं। तो जो मैंने कल आपको फ्रांस और इन सब का मैप दिखाया था ना, देखो पहले दिन मैंने आपको जम्मू कश्मीर का पॉलिटिकल दिखाया, अगले दिन मैंने आपको जम्मू कश्मीर का, अ, फिजिकल दिखाया था। कल मैंने आपको फ्रांस वाला रीजन पूरा दिखाया था पॉलिटिकली, आज मैं आपको फ्रांस वाला रीजन पूरा फिजिकली दिखा देता हूँ। तो ये देखो फ्रांस वाला रीजन आपको दिख रहा होगा, फ्रांस उसकी कैपिटल पेरिस यहाँ पे। फिर ये कुछ माउंटेन्स है, जैसे यहाँ पिरेनीज माउंटेन आपको लिखा दिख रहा होगा। बहुत इंपॉर्टेंट चीजें बताऊंगा, इसको याद भी करते रहना, नोट्स में लिखते जाओ। जो पिरेनीज माउंटेन है basically they act as a divide between rest of the Europe and Iberian Peninsula. Iberian Peninsula, अब आपके दिमाग में क्वेश्चन आएगा कि आइबेरियन पेनिनसुला क्या है, तो आइबेरियन पेनिनसुला ये जो स्पेन और पोर्चुगल वाला रीजन है ना, इसको आइबेरिया बोलते हैं। बेसिकली ये रीजन आइबेरिया कहलाता है, स्पेन और पोर्चुगल वाला। तो स्पेन और पोर्चुगल का जो आइबेरियन रीजन है उसको डिवाइड करने का काम करता है रेस्ट ऑफ द यूरोप से। अगर आप देखें तो ये वाला जो रीजन है, जो ये बड़ा वाला रीजन है, ये रेस्ट ऑफ द यूरोप ले लिया अपन ने, और ये स्पेन पोर्चुगल वाला रीजन आइबेरियन पेनिनसुला ले लिया। तो उसको डिवाइड करने का काम पिरेनीज माउंटेन करते हैं। तो ये क्वेश्चन भी यूपीएससी प्रीलिम्स में पूछ सकता है कि इनमें से कौन से माउंटेन रेंजेस डिवाइड करते हैं स्पेन आइबेरियन पेनिनसुला को रेस्ट ऑफ द यूरोप से, तो वो पिरेनीज हो जाएगा। अब आपको दिख रहा होगा मेडिटेरेनियन सी वाटर बॉडी में तो मेडिटेरेनियन दिख रहा होगा, कॉर्सिका दिख रहा होगा, है ना। और इधर साइड मैंने आपको कल ही बताया था कि जो फ्रांस की बाउंड्रीज हैं वो किससे किससे टच कर रही हैं, ऊपर नीदरलैंड से नहीं करती हैं, कल मैंने बताया था ना, नीदरलैंड से नहीं करती हैं, बेल्जियम से करती हैं, लग्जमबर्ग से करती हैं। फिर जर्मनी का मैंने आपसे बताया था कि जर्मनी से करेंगी, है ना। जर्मनी वाले रीजन में देखो आपको दिख रहा होगा डेन्यूबे ना, एक नदी भी डेन्यूबे वहां पे दिख रही है। ऊपर राइन रिवर आपको दिख रही होगी, राइन रिवर दिख रही है ना, नीदरलैंड के साइड में राइन रिवर दिख रही होगी, ठीक है ना। और वही फिर यहाँ पे नीचे आते आते देखो इस फ्रांस वाले रीजन से निकलती है। फ्रांस में एक सीन रिवर दिख रही होगी, जो इंग्लिश चैनल के जस्ट नीचे आप फ्रांस वाले रीजन में देखो तो आपको सीन रिवर दिख रही होगी, ठीक है ना। और ये फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से डिवाइड करने वाली जो वाटर बॉडी है ये कौन सी है, ये इंग्लिश चैनल है। ये भी मैंने आपको कल बताया था कि इंग्लिश चैनल बेसिकली डिवाइड करता है, जो फ्रांस को यूनाइटेड किंगडम से डिवाइड करने का काम कौन से कौन करता है, ये आपका इंग्लिश चैनल करता है, ठीक है ना। यूनाइटेड किंगडम में ऊपर वहां पे कैपिटल लंदन लिखी हुई है, वो आपको पता ही है। ये वाटर बॉडी में यहाँ बे ऑफ बिस्के आपको दिख रहा होगा, बे ऑफ बिस्के यहाँ पे आप देख सकते हैं ना, ये अटलांटिक ओशियन है और ये बे ऑफ बिस्के है, ठीक है। फिर यहाँ पे डो, डोगने दिख रही होगी और गैरोन्स, ये दो और रिवर्स दिख रही हैं, डो, डोगने और गैरोन्स, ये रिवर्स भी देखिए याद रखिएगा, है ना। रोन रिवर आपको यहाँ नीचे वाले रीजन में दिख रहा है, मेडिटेरेनियन से जस्ट जुड़ा हुआ जो है वहां पे देखो रोन रिवर दिख रही है, और उसके ऊपर ये Loire river, Loire Rhone river, ये भी आपको। फिर यहाँ पे स्विट्जरलैंड के अंदर देखो लेक जेनेवा दिख रहा है, जहां पे जेनेवा है ना, जेनेवा का नाम कहां से आया, अगर आपको जेनेवा स्विट्जरलैंड में ये तो आप सबको पता है, लेकिन देखो उसका नाम कहां पे कहां से आया, तो देखो लेक जेनेवा, ये लेक जेनेवा दिख रहा है, ये स्विट्जरलैंड वाले रीजन में है, ठीक है ना, ये स्विट्जरलैंड में है। फिर ये आपको थोड़ा सा फिजिकल मैप मैंने दिखा दिया, जो रीजन कल मैंने आपको दिखाया था उसी का ये फिजिकल रीजन है। ऊपर वो बेल्जियम है, ब्रसेल्स वाला पार्ट है जो कि टच करता है फ्रांस को डायरेक्टली, लग्जमबर्ग है, फिर ये जर्मनी था, फिर ये स्विट्जरलैंड था जो नीचे टच कर रहा था, है ना, स्विट्जरलैंड भी टच कर रहा था। फिर इटली वाला रीजन, ये इटली वाला रीजन है जो यहाँ पे ये टच करता है ना, ये इटली वाला रीजन है।
और ये आपका फ्रांस है ही, ठीक है। फिर मैंने आपको बताया था इधर साइड की स्पेन, पोर्चुगल, यहाँ पे पिरिनीज बता दिया, आइबेरियन पेनिनसुला बता दिया, रेस्ट ऑफ द यूरोप बता दिया। वाटर बॉडी में बे ऑफ बिस्के बताया, अटलांटिक ओशन, इंग्लिश चैनल बताया, मेडिटेरेनियन सी बताया। रिवर्स आपको दिखा दी कि सीन रिवर देखो जस्ट ऊपर वो इंग्लिश चैनल के पास सीन रिवर है। और जर्मनी वाले रीजन में मैंने आपको राइन रिवर दिखा दी, डेन्यूबे रिवर दिखा दी। डेन्यूबे रिवर दे, देख लें, डेन्यूबे या डोनाउ, इसको डोनाउ भी बोलते हैं, डेन्यूबे भी बोलते हैं, दोनों इसका नाम है, याद रखिएगा। स्विट्जरलैंड में मैंने आपको लेक जनेवा भी दिखा दिया है ना, लेक जनेवा दिखाया तो वहां से आपको समझ में आएगा कि जिनेवा का नाम जिनेवा कैसे पड़ा। तो these were the important points from the map of the day. Map of the day बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज, इसको जरूर किया करें। मैं इसको इसलिए इंक्लूड करता हूँ ताकि आपको कुछ नया सीखते रहे, रहें आप लोग, ठीक है ना। तो let's move to the news analysis part now. अब न्यूज एनालिसिस की तरफ आते हैं। पहली न्यूज देखते हैं, 20% रूरल स्टूडेंट्स लैक बुक्स। अब जो पहली न्यूज है वो है 20% रूरल स्टूडेंट जो है उनके पास बुक्स ही नहीं है। ये कहां से पता चला हमको? ये पता चला हमको असर सर्वे से। अगर आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे तो यहां पे लिखा दिख रहा है ना, ये दिस, दिस थिंग बेसिकली ये है असर, इसको हम बोलते हैं असर, annual status of education report, ASER report, या कई लोग इसको एसर रिपोर्ट भी पढ़ते हैं। इनफैक्ट पहले मैं भी इसको एसर रिपोर्ट पढ़ता था, है ना, लेकिन एक्चुअली ये असर रिपोर्ट है, annual status of education report इसको बोला जाता है। अब ये एक, एक, अ, एनजीओ है, non profitable government, non governmental non profitable organisation, जिसका नाम है प्रथम। ओके, प्रथम नाम का एनजीओ है जो कि ये रिपोर्ट निकालता है। तो ये फैक्ट्स आप लिखते जाइए। असर रिपोर्ट निकालता कौन है? प्रथम नाम का एनजीओ है। एंड एक्चुअली ये एक रूरल सर्वे है, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में ये होता है। इंपॉर्टेंट याद रखिएगा, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स। अब आप बोलेंगे कि रूरल डिस्ट्रिक्ट्स कौन से होते हैं भैया? तो रूरल डिस्ट्रिक्ट्स वो होते हैं जिनकी पॉपुलेशन मोर देन 70% रूरल हो। ऐसे डिस्ट्रिक्ट जिनकी 70% से ज्यादा पॉपुलेशन रूरल हो वो रूरल डिस्ट्रिक्ट्स कहलाते हैं। प्रथम जो है वो रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में ही सर्वे करता है और वहीं से ये रिपोर्ट निकाल, निकलती है, ठीक है ना। तो दैट, अ, असर रिपोर्ट बेसिकली यहीं से रूरल डिस्ट्रिक्ट से निकाली जाती है, ये भी आप याद रखिएगा। अब यहाँ पे क्या-क्या चीजें देखने को मिली, देखो आप यहाँ पे लिखा हुआ है। तो आउटकम्स क्या रहे, 5.3% of the rural children aged 6 to 10 years are not enrolled in school this year in comparison to just 1.8% in 2018। तो 2018 में अगर देखा जाए तो केवल 1.8% बच्चे थे 6 से दस, 10 साल की उम्र के बीच में जिनका कि एनरोलमेंट नहीं किया गया स्कूल में। इस साल वो नंबर बढ़ के 5.3% हो गया है। अब ये क्या दिखाता है बेसिकली, ये दिखाता है कि क्या कोविड नाइनटीन का इंपैक्ट रहा है। तो this is the impact of COVID nineteen कि 18 में ज्यादा बच्चे एनरोल हुए थे, बहुत कम बच्चे बचे थे जो एनरोल नहीं हो पाए थे। इस साल बहुत ज्यादा बच्चे बचे हैं जो कि एनरोल नहीं हो पाए हैं। Around 20% of the rural children did not have text books at home, उनके पास टेक्स्ट बुक्स ही नहीं थी। 70% of the rural children did some learning activity, of these only 11% had live online classes.
केवल 11% रूरल बच्चे जो थे, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स के जो बच्चे थे, उनको लाइव ऑनलाइन क्लासेस देखने का मौका मिला। Less than 36% of the rural children received some learning materials और activities from the school. Almost 75% of such school interaction was via WhatsApp. तो जो भी इंटरेक्शन था लगभग 75% उसका इंटरेक्शन तो केवल व्हाट्सएप के थ्रू हुआ। उसका कितना इंपैक्ट रहा होगा लर्निंग में ये तो भगवान ही जानता है। दूसरी चीज, 36% से भी कम बच्चों को ही केवल लर्निंग मटेरियल मिल पाया, मतलब कि चौंसठ परसेंट, सिक्सटी फोर परसेंट बच्चे अभी भी ऐसे थे जिनको पैंडेमिक के टाइम पे कोई भी लर्निंग मटेरियल भी नहीं मिला, है ना। तो दिस, मतलब देखो इसमें किसी की गलती नहीं है, अपन टीचर्स की गलती सोचेंगे लेकिन टीचर्स की गलती नहीं है। क्या कर सकते हैं आप, गवर्नमेंट ठीक है रूल्स निकाल सकती है कि वो बोले कि आप ऑनलाइन मटेरियल भेजोगे, ये भेजोगे, लेकिन जब जो सेकंड क्लास थर्ड क्लास के बच्चे क्या उतना समझते हैं कि पीडीएफ उनको, अ, भेजी जा रही है मोबाइल के थ्रू तो वो पढ़ें इन सब चीज़ों को, तो इसमें किसी का, किसी की ऐसा दोष नहीं है। हाँ, स्कूल लगती और ये सारी चीज़ें होती तब ज़्यादा बुरा था, जो कि वो भी होता है इंडिया में, ऐसा नहीं कि वो नहीं होता, लेकिन अपन यहाँ पे किसी को, अ, अकाउंटेबल नहीं ठहरा सकते। Basically this was the, uh, impact of COVID nineteen. आप उसके अंतर्गत ये भी लिख सकते हो कि जो लर्निंग है वो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट हुआ है लर्निंग को, ठीक है ना। आगे देखो यहाँ पे ऑथर ने कहा है कि इसके अलावा कुछ और चीजें हैं, जैसे कि यहाँ पे, अ, it's not always about technology. ऐसा नहीं कि टेक्नोलॉजी का ही नुकसान है या टेक्नोलॉजी का ही कारण है कि लोगों के पास स्मार्टफोन नहीं है। जिनके पास स्मार्टफोन है उनको भी प्रॉपर मटेरियल नहीं मिला, लर्निंग मटेरियल उनको नहीं मिला, है ना। तो ज़रूरी नहीं कि टेक्नोलॉजी का ही, अ, कमी हमेशा रहे, टेक्नोलॉजी होने के बाद भी हो सकता है कि आपके पास लर्निंग मटेरियल ना रह जाए, ठीक है ना। तो this was the thing which was there. 15 सालों से ये असर रिपोर्ट निकाली जा रही है, लगभग 15 इयर्स हो चुके हैं असर रिपोर्ट को। एनजीओ प्रथम निकालता है, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में निकालता है, ठीक है ना। इसको याद रखिएगा, रूरल डिस्ट्रिक्ट्स में ये निकाला जाता है। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं। Green crackers to make full fledged Delhi debut. तो अब पिछले बार देखो ग्रीन क्रैकर्स क्या हुआ था, एक्चुअली 2018 में ही बैन कर दिए गए थे। आपके नॉर्मल जो फायर क्रैकर्स होते हैं उनको 2018 पे उनके ऊपर एक, अ, वो लगाया गया था, not from, not on green crackers. 2018 में ये ऑर्डर आया था कि भैया जो नॉर्मल फायर क्रैकर्स हैं they cause a lot of pollution, इस कारण से उनको रिमूव करके रिप्लेस करके ग्रीन क्रैकर्स लाए जाएँगे, लाए जाएँगे, जिसमें कि आपके जो, अ, हार्मफुल मटेरियल्स हैं वो यूज नहीं होंगे, ठीक है ना, हार्मफुल मटेरियल्स यूज नहीं होंगे। अब क्या हुआ कि 2018 में ये चीज की, अ, 2019 में ऑर्डर आ गया, लेकिन 2019 में जब ऑर्डर आया तो उस, उस समय तक इतना लेट हो चुका था कि जो प्रोड्यूसर्स थे वो बोल, उन्होंने ये बोला कि हम अभी टाइम नहीं है कि हम वो फायर क्रैकर्स दोबारा ला पाए, ठीक है ना। तो इस कारण से उन्होंने क्या बोला कि ये नेक्स्ट ईयर लागू कर दिया जाएगा, इस साल लागू नहीं होगा। तो 2019 में ये चीज लागू नहीं हो पाई थी, तो in 2019 actually it was not there, है ना। और इस कारण से अब ये जाकर के 2020 में इस बार की दिवाली के लिए कहा गया है कि इस बार जो आप, अ, फायर क्रैकर्स यूज करेंगे वो ग्रीन फायर क्रैकर्स यूज करेंगे, और इसके लिए कुछ ऑथराइज्ड मैन्युफैक्चरर्स हैं और ये कहा गया है कि जो होलसेल, होलसेलर्स हैं वो इन्हीं मैन्युफैक्-, अ, ऑथराइज्ड प्रोड्यूसर्स के थ्रू ही ग्रीन क्रैकर्स लें, ठीक है ना, ऑथराइज्ड मैन्युफैक्चरर्स के थ्रू ही ग्रीन क्रैकर्स लिए जाएँ। तो ये सारी चीजें आपको जानना जरूरी है। I hope you got clarity regarding that. इसके अलावा ये भी याद रखिएगा, आपके लिए अगर, अगर आप बोलें तो मैं क्वेश्चन ये पूछ लेता हूं कि कौन-कौन से बेसिक पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि ये माने जाते थे कि जो नॉर्मल फायर क्रैकर्स हैं उसमें कौन-कौन से बेसिक पॉल्यूटेंट्स पाए जाते थे, ठीक है ना। तो इसमें अगर आपको दिक्कत हो तो मैं बताता हूं। इसमें देखो, मैं let me tell you, let me tell you also only, क्योंकि आप लोग फिर कंफ्यूज हो जाते हो कई बार। तो इसमें मैं आपको लिख देता हूं यहाँ पे, आप उसको नोट्स में ऐड कर लेना। तो देखो कुछ जो हार्मफुल मटेरियल्स यूज होते थे अभी तक, अ, जो फायर क्रैकर्स होते थे उसमें याद रखिएगा बैरियम नाइट्रेट, बैरियम नाइट्रेट यहाँ लिखा नहीं है, मैं लिख रहा हूं, आप इसको याद रखिएगा। तो बैरियम नाइट्रेट जो है ये इरिटेशन, इरिटेटेड रिस्पिरेटरी ट्रैक्ट, तो irritation in the respiratory tract, ठीक है, इसको याद रखिएगा। बैरियम नाइट्रेट इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। Then इसके बाद अलावा क्या पाया जाता था फायर क्रैकर्स में, एंटीमनी सल्फाइड, एंटीमनी, अगर आपसे कोई पूछे कि क्यों फायर क्रैकर्स को बैन किया जाता है, तो barium nitrate irritated respiratory tract करता है। एंटीमनी सल्फाइड, आपको दूसरा जो पॉल्यूटेंट है वो एंटीमनी सल्फाइड है, ये टॉक्सिक स्मोक निकालता है जो कि कार्सिनोजेनिक होता है। कार्सिनोजेनिक, कार्सिनोजेनिक मतलब कि कैंसर कॉजिंग, कैंसर कॉज कर सकता है, ठीक है ना, इसको भी याद रखिएगा। इसके अलावा बैरियम क्रोमेट, तीसरा जो पॉल्यूटेंट है वो है बैरियम क्रोमेट, बैरियम क्रोमेट, इसको भी याद रखिएगा कि जो बैरियम क्रोमेट है, barium chromate was found, and ये भी आपकी जो लिविंग सेल्स होती हैं और जीन्स होते हैं, ह्यूमन बीइंग के जो जीन सेल्स होते हैं, जीन सेल्स को नुकसान पहुंचाता है। तो मैं आपको बताता जा रहा हूं, बैरियम, अ, नाइट्रेट बताया मैंने आपको, एंटीमनी सल्फाइड बताया, इसके अलावा मैंने आपको बैरियम क्रोमेट बताया, ठीक है ना, बैरियम क्रोमेट बताया। इसके अलावा पोटेशियम नाइट्रेट, कई बार कई जगहों पे यह भी देखा गया कि पोटेशियम नाइट्रेट का भी यूज किया गया, पोटेशियम नाइट्रेट, पोटेशियम नाइट्रेट भी कार्सिनोजेनिक होता है, इट इज आल्सो कार्सिनोजेनिक, ठीक है ना। तो these are basically the things that are actually causing health hazards. Mercury का भी कई बार यूज कर लेते हैं, ठीक है ना, इनको, इनका जो फायर क्रैकिंग वो है इन्हीं सब चीजों से मिलता है, और इस कारण से ही इनको रिमूव करके अब बोला जा रहा है कि अब ग्रीन फायर क्रैकर्स का यूज किया जाएगा। So this is the reason why green fire crackers are, uh, will now be use, ठीक है ना। आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है। You can move with me.
है ना। तो आप भी मेरे साथ मूव करते जाइए। एडिटोरियल सेक्शन में हम आते हैं। एडिटोरियल काफी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा प्यारे एडिटोरियल आए हैं। सबसे पहला जो एडिटोरियल हम डिस्कस करेंगे वो है टू टुगेदर। अब टू टुगेदर जो हुआ है ये बेसिकली आर्टिकल लिखा गया है on the two plus two talk, जो कि इंडिया और, अ, अमेरिका के बीच में दो प्लस टू डायलॉग हुआ है, उसके ऊपर लिखा गया है। ऑथर ने कहा कि इसका सबसे बड़ा जो आउटकम आया वो तो आया कि बेका साइन हो गया। बेका साइन हो गया मतलब basic exchange and cooperation agreement, basic exchange and cooperation agreement sign कर दिया गया, ठीक है ना। ये इंपॉर्टेंट चीज थी। ये जियो स्पेशियल कोऑपरेशन को बढ़ाएगा। कल भी मैंने आपको बताया था कि ये चीज क्या बढ़ाएगी, जो आपका जियो स्पेशियल, जियो स्पेशियल कोऑपरेशन उसको बढ़ाएगा। मतलब कि जो मैप्स हैं, मैप्स हैं प्लस आपका जो सैटेलाइट डेटा है वो दोनों कंट्रीज एक दूसरे के साथ शेयर करेंगे, मैप्स भी शेयर करेंगे और सैटेलाइट डेटा को भी शेयर करेंगे। So this is basically what your geo spatial, uh, agreement, uh, agreement means. तो इसमें इंफॉर्मेशन शेयरिंग होगी। दूसरा जो मैप्स हैं, प्रिसीजन मैप्स हैं, वो इंडिया को मिल जाएंगे, अमेरिका से उनको इंटेलिजेंस भी प्राप्त हो जाएगा। तो basically this, this is a very beneficial, uh, agreement between India and America. इसके अलावा ऑथर ने कहा कि और हमने कुछ एग्रीमेंट्स किए, जैसे कि बिल्डिंग स्ट्रैटेजिक पेट्रोलियम रिजर्व। तो यहाँ पे आपको लिखा दिख रहा होगा कि ये पेट्रोलियम रिजर्व्स बनाने के लिए भी हमने एग्रीमेंट किया है। इसके अलावा हमने उनसे बोला है कि रिन्यूएबल एनर्जी के लिए एग्रीमेंट करा है। Then space के फील्ड में cyber space, counter terrorism and counter narco, uh, narcotics. तो ये सारी चीजें आप लिख लेना अगर आपको इंडिया यूएस के रिलेशंस के बारे में लिखने के लिए आया या टू प्लस टू डायलॉग के बारे में ही लिखने के लिए आया, तो आप ये सब चीजें मेंशन कर सकते हो कि बेका, बेका के बारे में मेंशन कर देना। इसके बाद आप मेंशन कर देना कि पेट्रोलियम रिजर्व बनाने के लिए एग्रीमेंट हुआ है। Then, अ, अ, रिन्यूएबल एनर्जी के लिए, स्पेस के लिए, साइबर स्पेस के लिए, काउंटर टेररिज्म के लिए एंड काउंटर नारकोटिक्स के लिए। So these are the special areas जहां पर कि ये किया गया है। ऑथर ने एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट बताई है कि देखो क्या होता है कि अमेरिका ने, अमेरिका तो कहीं ना कहीं चाइना को काउंटर करना चाहता है। What America actually wants is countering China. तो का-, चाइना को काउंटर तो करना चाहता है, लेकिन होता क्या है चाइना को काउंटर करने के, अ, उसके चक-, चक्कर में वो कर, कर क्या रहा है कि, अ, it is actually, uh, interfering in the bilateral issues of India and China. तो ऑथर ने कहा है कि हमको ये मेक श्योर करना है कि कहीं ऐसा ना हो कि यूएसए जो है, अमेरिका जो है, वो इंटरफेरेंस करना शुरू कर दे। So this is what we should look that कि it should not interfere with the bilateral relations of India and China. वो अपना जितना भी आइडियोलॉजी लेकर के चल रहा है वो चलता रहे, कोई दिक्कत नहीं है, but the day it will start, uh, start influencing the relations between India and China, that will be very harmful for us. वो हमारे लिए गलत हो जाएगा। तो हमको इसको इंटरफेयर नहीं करने देना है, ऐसा नहीं करने देना है कि हम यूएसए के चक्कर में आकर के, अ, अ, एग्रेशन में आ जाए और पूरा जो हमारा, अ, एक, अम, कंस्ट्रक्ट बना हुआ है चाइना के साथ वो डिस्टेबलाइज हो जाए। तो this is what the author says, says कि हमको इस, अ, इस चीज को देखना पड़ेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि यूएसए के इंपैक्ट में आकर के कहीं हमारा जो नॉर्मल जो रूटीन रिलेशन है चाइना के साथ वो भी बिगड़ जाए, ठीक है ना। So this is what the author says.
अगला जो आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो लीड आर्टिकल है, the challenges of walking the Indo Pacific talk. Very very good article written by Happymon Jacob. Happymon Jacob ने आर्टिकल लिखा है। देखो अब इस आर्टिकल में बेसिकली तीन चीजें डिस्कस की गई हैं, three things are discussed in this article, बता देता हूं। पहली चीज तो ये डिस्कस की गई कि क्वाड और जो, अ, आपका इंडो पैसिफिक है उसमें क्या सिमिलैरिटी है और उसके, उसमें क्या सिमिलैरिटी और क्या उसमें डिसिमिलैरिटी है, ठीक है ना। दूसरी चीज ऑथर ने कहा है कि इंडो पैसिफिक का क्या इंडो पैसिफिक एक्ट कर सकता है as an alternative to Belt and Road Initiative. तीसरी चीज कि इंडो पैसिफिक में इंडिया का कितना रोल है और इंडिया का रोल क्या कंप्लीट है भी या अभी भी उसमें कुछ करने की जरूरत है। तो ये तीन चीजें हम डिस्कस करेंगे इस आर्टिकल में। I hope you will enjoy this article. बहुत प्यारा आर्टिकल लिखा गया है। सबसे पहले ऑथर ने बोला है कि जब भी देखो टू प्लस टू डायलॉग हुआ, क्वाड ग्रुप का आपको पता है, म-, म-, मालाबार एक्सरसाइजेस के बारे में पता है और इंडो पैसिफिक, ये सारे शब्द बहुत ज्यादा आपको सुनने में आ रहे होंगे। बेसिकली ये इन दोनों चीजों का जो, इन तीनों चीजों का जो बेसिकली, अ, एम है वो चाइना को काउंटर करना है, कहीं ना कहीं चाइना के थ्रेट को कम करना है। तो ऑथर ने सबसे पहले ये बोला है कि इंडिया के ऊपर बहुत ज्यादा फोकस अब किया जा रहा है because of the Quad and Indo Pacific. तो ऑथर ने एक एग्जाम्पल दिया कि दो हज़ार, मिड 2000 में ये एक्सपेक्ट किया गया था कि इंडिया जो है वो 10 सालों में बहुत बड़ा एक इकोनॉमिक पावर हाउस बन जाएगा, लेकिन अगर आज की कंडीशन देखो तो वो एक्सपेक्टेशंस कहीं ना कहीं माइल्ड रह गई, बहुत ज्यादा फुलफिल नहीं हुई है, ठीक है ना। तो ऑथर ने ये कहा है कि अब देखो क्या है कंसेप्ट, अ, इंडो पैसिफिक का, क्वाड का, क्या सिमिलैरिटी है, क्या डिसिमिलैरिटी है। तो इंडो पैसिफिक जो है वो एक ग्रैंड पॉलिटिको इकोनॉमिक विजन है, एक ग्रैंड, अ, पॉलिटिको इकोनॉमिक विजन है। तो इंडो पैसिफिक एक पॉलिटिको इकोनॉमिक विजन है। वहीं क्वाड जो है it's a forum, Quad is a forum for strategic and military consultation. तो क्वाड का ज्यादा लेना देना इकोनॉमिक्स से नहीं है, इंडो पैसिफिक का लेना देना इकोनॉमिक्स एंड पॉलिटिक्स से है, ठीक है। क्वाड तो basically strategic and military consultations के लिए, जो कि यूएस, ऑस्ट्रेलिया एंड जापान द्वारा है। अब अगर आपसे कोई पूछे सिमिलैरिटी क्या है, तो सिमिलैरिटी ये है बेसिकली कि इनके जो मेंबर स्टेट्स हैं वही वो दोनों के लगभग सेम है। मेजर जो मेंबर्स हैं क्वाड के तो चार ही हैं, इंडिया, जापान, यूएसए एंड आपका ऑस्ट्रेलिया। वहीं इंडो पैसिफिक में भी अगर आप मेजर मेंबर्स देखोगे तो वो यही इंडिया, जापान, ऑस्ट्रेलिया। तो ये एक पहली सिमिलैरिटी है। दूसरी चीज, अगर आप दोनों चीजों को देखो, इंडो पैसिफिक को देखो चाहे आप क्वाड को देखो, दोनों ही कहीं ना कहीं चाइना के ऊपर फोकस्ड है। They are all focusing on China. These are the two similarities which they found, which the author found on this Indo Pacific and Quad. इन दोनों की में ये सिमिलैरिटी इनको मिली। At the same time Indo Pacific and Quad are also quite different from each other. बिल्कुल सही बात है, डिफरेंस भी है। जैसे कि पहला पॉलिटिको इकोनॉमिक विजन है क्वाड, सॉरी, इंडो पैसिफिक आपका पॉलिटिको इकोनॉमिक है, वहीं पे क्वाड एक मिलिट्री स्ट्रेटेजिक विजन है, ठीक है ना। ये मैंने आपको बता ही दिया ऑलरेडी।
While the Indo-Pacific provides a complex political and economic picture with a hesitant but growing articulation of China as a strategic challenge, the Quad is inherently more anti-China. तो एक जो हमने सिमिलैरिटी में देखा था कि दोनों चाइना पे फोकस है, डिफरेंस भी है कि इंडो पैसिफिक में इनहेरेंटली चाइना फोकस्ड है, मतलब बहुत ज्यादा, अ, नहीं, इनहेरेंटली नहीं, एक्सप्लिसिटली चाइना फोकस है, मतलब बहुत ज्यादा इतना चाइना के ऊपर फोकस नहीं है, लेकिन हाँ कह सकते हो कि चाइना फोकस्ड है। वहीं पर अगर हम क्वाड की बात करें तो क्वाड तो कहना चाहिए कि पूरी तरीके से ही आपका एंटी चाइना है, क्वाड पूरी तरीके से आपका एंटी चाइना है। तो ये चीज ऑथर ने यहां पे बोली है, ठीक है ना। तो ये थोड़ा डिफरेंसेस भी हैं। At the moment it so seems paradoxically, however, that Quad's ability to succeed would entirely depend upon China. अब देखो यहां पे ऑथर ने कहा कि इंडो पैसिफिक अपने आप में सक्सेसफुल हो सकता है बिना चाइना के भी, लेकिन अगर क्वाड को सक्सेसफुल होना है तो चाइना का होना जरूरी है। क्यों? क्योंकि जितना चाइना अग्रेसिव होगा उतना क्वाड की वैल्यू बढ़ेगी। फॉर एग्जांपल अगर आप देखो तो 2007 से क्वाड की बात चल रही है, लेकिन तब इतना ज्यादा एक्टिव नहीं था क्वाड। क्वाड ग्रुपिंग में कोई मीटिंग नहीं होती थी, कोई एक दूसरे से बात नहीं कर रहा था। लेकिन अब जब चाइना ने बिल्कुल अपना अग्रेसिव स्टैंड ले लिया है, so now Quad has also gained popularity. तो जितना ज्यादा चाइना अग्रेसिव होगा, the more China will get aggressive, the more Quad will get relevant. Okay, अब ऑथर ने कहा है कि can Indo Pacific region act as a alternative to BRI, क्या इंडो पैसिफिक बीआरआई का अल्टरनेटिव बन सकता है? तो ऑथर ने यहां पे बोला देखो बीआरआई जो है it is more thought of process and it is at a much advanced stage. बहुत अच्छी बात ऑथर ने कही है कि BRI is far more advanced. पहली चीज तो बीआरआई बहुत ज्यादा एडवांस्ड है, दूसरा it is much more thought out, बहुत ज्यादा सोचा समझा है, and has the economic might of Chinese state, इसके पीछे चाइना का इकोनॉमिक माइट भी है, ठीक है ना। Plus several Indo Pacific members are already members of BRI. अभी इंडो पैसिफिक का कंसेप्ट तो जो है वो पूरी तरीके से रियलाइज भी नहीं हुआ है, वहीं पे आपका कुछ इंडो पैसिफिक कंट्रीज के जो मेंबर्स हैं they are already the members of your Belt and Road Initiative. तो ये कहना कि इंडो पैसिफिक जो है वो आज से ही आपका अल्टरनेटिव प्रोवाइड करने लगेगा to the Belt and Road Initiative, that will be very wrong, क्योंकि अगर आप देखो तो चाइना का जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव काफी ज्यादा एडवांस स्टेज पे है, काफी ज्यादा थॉट ऑफ है, काफी ज्यादा उसमें, अ, मतलब कि इकोनॉमिक माइट जुड़ा हुआ है चाइना का। इसके अलावा उसमें कुछ इंडो पैसिफिक के मेंबर्स ऑलरेडी उसके मेंबर बन चुके हैं, ठीक है ना। तो these are the things which author says. The BRI is a Chinese project and is already under immense stress from the inherent weaknesses. BRI लेकिन देखो इसका एक फ्लिप साइड भी है कि बीआरआई जो है बेसिकली वो चाइनीज प्रोजेक्ट के रूप में है, तो दूसरी कंट्रीज को ये तो पता है कि ये बेसिकली चाइना के ही बेनिफिट के लिए बनाया गया है, इट्स अ चाइनीज प्रोजेक्ट, है ना। इसमें इक्वल मेंबरशिप और ये सब चीजें नहीं है कि सबका बराबर बेनिफिट होगा, चाइना का बहुत ज्यादा बेनिफिट होगा, ये बात श्योर है, ठीक है ना।
इसकी इनहेरेंट वीकनेसेस भी हैं, such as China's unilateral pursuit. China का जो परस्यूट है वो बिल्कुल यूनिलेटरल है, वो अपने बारे में सोच रहा है, उसको और दूसरे से मतलब ही नहीं है, ठीक है ना। और दूसरी चीज, दूसरी कंट्रीज को इकोनॉमिक बर्डन ही समझता है वो, है ना, अ, दूसरी कंट्रीज को इकोनॉमिक बर्डन समझता है। प्लस अगर वो एक तरीके से अपने डेट ट्रैप में सबको फंसाता जा रहा है, मतलब सबको लोन दे रहा है और लोन लेकर के वो कंट्रीज फिर हमेशा के लिए उनकी उसकी गुलाम बनती जा रही है, बेसिकली यही चीज हो ही रही है, है ना। For a politico-economic construct such as the Indo-Pacific to survive, there must be strong economic partnership. अब देखो ऑथर ने कहा है कि अगर आ, लेकिन वहीं पे अगर आपको इंडो पैसिफिक को सर्वाइव करवाना है, अगर आप चाहते हैं कि इंडो पैसिफिक सर्वाइव करे, तो इंडो पैसिफिक सर्वाइव तभी करेगा जब इनके मेंबर्स में जो लिंकेज है वो बहुत ज्यादा होगी। जो इनका फाइनेंशियल लिंकेज है, जो इनका इकोनॉमिक लिंकेज है, वो जब तक स्ट्रांग नहीं होगा तब तक आपका इंडो पैसिफिक सर्वाइव नहीं कर सकता है। This is what the author says that for a group like Indo Pacific to survive, the, the financial as well as the economic partnership must be very deep. लेकिन वहीं पर देखो कि क्या इतनी डीप है, तो वहां पर ऑथर आंसर मिलेगा कि नहीं। क्यों? क्योंकि हमारा इंडिया जिसके नाम पर इंडो पैसिफिक है, इंडिया है, वो खुद ही आरसीईपी से बाहर निकल गया। जो इंडो पैसिफिक का सबसे बड़ा इकोनॉमिक प्रोजेक्ट था RCEP, regional comprehensive economic partnership, उससे हमने इंडिया ने बाहर हो गए। हमने क्या बोला भैया, हमने बोला कि हम एक मार्केट की तरह बन जाएंगे और हमको नुकसान हो जाएगा, इसलिए हम आरसीईपी को नहीं ज्वाइन करना चाहते। तो आप किस तरह से एक्सपेक्ट करते हो कि फिर इंडो पैसिफिक जो है वो एक अल्टरनेटिव प्रोवाइड करेगा टू द बीआरआई, जब आप उसमें एक छोटी सी पार्टनरशिप नहीं कर सकते हो, ठीक है ना। दूसरी चीज, इंडिया के बारे में ऑथर ने यह भी कहा है कि अगर हम इंडिया और चाइना को कंपेयर करें तो हमको कंपैरिजन में यह मिलेगा कि इंडिया का फ्री ट्रेड एग्रीमेंट किसी के साथ नहीं है, अगर बहुत कम कंट्रीज के साथ है। फॉर एग्जाम्पल यहां पे देखो लिखा हुआ है, मैं कोई भी चीज अपने से नहीं बोलूंगा, सब ऑथर ने बोली है। India does not have FTAs with Australia, does not have FTA with New Zealand, US, Bangladesh and Maldives. It has FTAs with South Korea, South East Asian, ASEAN, Japan and Sri Lanka. ठीक है, जापान, श्रीलंका, साउथ ईस्ट एशियन और साउथ कोरिया के साथ है, लेकिन बांग्लादेश, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड, यूएस, इन सब के साथ हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट नहीं है। In the case of China, China का अगर देखो तो it has FTA with all these countries barring USA. USA को छोड़ दीजिए तो हर कंट्री के साथ इसका एफटीए है। प्लस अब ये नए नए एफटीएस बना रहा है, जैसे ट्राइलेटरल एफटीए बना रहा है चाइना, जापान और साउथ कोरिया। चाइना, जापान और साउथ कोरिया एक ट्राइलेटरल एफटीए बनाने की बात कर रहे हैं, ठीक है ना। सो ऑथर सेज कि कहीं पर एक जगह आप देख रहे हो कि इंडिया जो है, इंडिया वहां पर इंडिया का एफटीए कम कंट्रीज के साथ है, वहीं पर चाइना कितना, तो चाइना की जो इकोनॉमिक टाइज है वो काफी ज्यादा डीप है। ऑथर कह रहा है कि चाइना की जो इकोनॉमिक टाइज है दे आर वेरी डीप, बहुत ज्यादा डीपली इनग्रेन्ड है। वहीं पे इंडिया की जो इकोनॉमिक टाइज है अगर आप देखो तो वो इतनी ज्यादा डीप नहीं, वो थोड़ा सा शैलो लेवल पे है, ठीक है ना।
The level, the lesson is straightforward. Author कह रहा है कि लेसन जो है वो स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि केवल बातों से काम नहीं चलेगा। केवल बातों से आप सोचो कि बातों से काम चल जाए और बातें होती रहे और ज़्यादा इकोनॉमिक रिलेशनशिप्स ना डीप हो, तो ऐसा नहीं हो सकता। जब तक मॉनेटरी टर्म्स इंट्रोड्यूस नहीं होंगे, जब तक आप इकोनॉमिकली एक दूसरे के साथ इंगेज नहीं होंगे, तब तक कोई भी कंट्री आपको सीरियसली नहीं लेगी, ठीक है ना। सिंपल सी बात है, जब तक आप नहीं लेंगे किसी भी कंट्री में इकोनॉमिक पार्टनरशिप, तब तक कोई भी आपको सिग्निफिकेंट एम्फेसिस नहीं देगा। यहाँ पे बीजिंग का उदाहरण ऑथर ने दिया है कि बीजिंग केवल डायलॉग नहीं देता है कि डिफेंस डायलॉग कर दिया, एमओयू साइन कर लिया, ये सब चीजें। इंडिया क्या कर रहा है, एमओयू साइन कर लिया, डायलॉग, डायलॉग पे डायलॉग दिया जा रहा है कि हाँ ये डायलॉग, ये फोरम, ये मीटिंग। वहीं पे वो क्या कर रहा है, they are playing with the chequebook diplomacy. मैंने पहले भी आपको कहा था कि जो चाइना की डिप्लोमेसी है उसको एक टर्म दिया जाता है चेकबुक डिप्लोमेसी, चेक बुक डिप्लोमेसी। अब ये चेकबुक डिप्लोमेसी क्या होता है कि आपने एक चेक फाड़ा, बोला कि भैया इसमें अमाउंट भर लेना, कितना पैसा आपको चाहिए, ठीक है ना। तो this is actually the chequebook diplomacy, और इसी को देख करके दूसरी कंट्रीज खुश होती हैं, यही सब मेंबरशिप का आपका एक बेसिस बनाती है। तो सिर्फ बातों से काम नहीं चलेगा, this is what the author says कि आप बात करते रहें ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, आपको ग्राउंड में दिखाना पड़ेगा कि आपने, आप सीरियस हैं, uh, टुवर्ड्स डेवलपिंग अ रिलेशनशिप। तीसरा जो आर्टिकल है, जो एडिटोरियल है, वो है डीप फेक्स के ऊपर। This article is regarding deep fakes. Title है countering deep fakes the most serious AI threat. तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक सबसे बड़ा थ्रेट जो सामने आया है वो है deep fake as per the author. Deep fake होता क्या है, तो बेसिकली मैं आपको लेमैन्स लैंग्वेज में बता सकता हूं कि नॉर्मल जो मॉर्फ्ड इमेजेस हैं, मॉर्फ्ड वीडियोज हैं, तो इतना ज्यादा उसमें, अ, सिमिलैरिटी कर दिया जाए, इतना ज्यादा उसको मॉर्फिंग कर दिया जाए with the use of AI कि वो रियल लगने लगे, यानी कि रियलिस्टिक लगने लगे। नॉर्मल ह्यूमन इंटेलिजेंस से उसको आप पता नहीं कर सकते कि फिर वो सही है कि गलत है, वो आपका डीप फेक्स कहलाता है। इसको एक साइबर फ्रैंकस्टीन कहा जाता है, घोस्ट ऑफ फ्रैंकस्टीन आपने सुना होगा ना, द घोस्ट ऑफ फ्रैंकस्टीन। तो वही ऑथर ने कहा है कि एक साइबर फ्रैंकस्टीन ही है ये। Synthetic media can create possibilities and opportunities for all peoples regardless of who they are, where they are and how they are, how they listen, speak और communicate. तो किसी भी व्यक्ति को ये अफेक्ट कर सकता है, डीप फेक्स किसी भी व्यक्ति को अफेक्ट कर सकता है, किसी भी व्यक्ति की वॉइस चेंज कर सकता है, उसके कहने का पर्पस चेंज किया जा सकता है, उसके, उसके फेशियल एक्सप्रेशन चेंज किए जा सकते हैं। These are all possible because of the deep fakes. Deep fakes के थ्रू कर सकते हैं। यहां पर डेफिनेशन के रूप में थोड़ा टेक्निकल अगर हम बात करें तो ऑथर ने कहा कि deep fakes are hyper realistic digital falsification. Very important, बहुत अच्छा टर्म है, आप ये एज इट इज अपनी कॉपी में नोट कर लो। Deep fakes are hyper realistic digital falsification and can inflict damage to individuals, institutions, business and democracy. ठीक है ना, ओवरऑल सबको ये इंपैक्ट को पहुंचा सकते हैं। Deep fakes are hyper realistic digital falsification, hyper realistic digital falsification आप इसको बोल सकते हैं, ठीक है ना।
They are use to fabricate the media. वो मीडिया में फैब्रिकेशन का यूज करते हैं। आप फेसेस स्वैप कर सकते हो, लिप सिंकिंग कर सकते हो, ठीक है ना, ये सारी चीजें हो सकती हैं। आपके कंसेंट के बिना आपके इमेज को, आपके, आपने जो कहा था उसको चेंज कर दिया जाएगा। So all these things are possible using this deep fakes, ठीक है ना। ऑथर ने कहा है कि ये केवल और केवल इंडिविजुअल को नहीं, एज इंस्टीट्यूशन को भी ये नुकसान पहुंचा सकता है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को नुकसान पहुंचा सकता है, बिजनेस डिस्ट्रप्शंस कर सकता है। इनफैक्ट एक नेशन को दूसरे नेशन के अगेंस्ट पिट कर सकता है, एक नेशन को भी दूसरे नेशन के अगेंस्ट पिट कर सकता है। It can manipulate narratives, people can manipulate the narratives using deep fakes. ये राइट्स क्रिएट कर सकते हैं, रिलीजियस टेंशंस क्रिएट कर सकते हैं बाय यूजिंग डीप फेक्स। तो आप बहुत सारी चीजें हैं जो कि डीप फेक्स के थ्रू निगेटिव कर सकते हो। तो ये मैंने आज मेंस में भी क्वेश्चन दिया है आपको, मेंस क्वेश्चन राइटिंग में यही क्वेश्चन दिया है कि डीप फेक्स क्या होते हैं, what are their impacts and किस तरीके से आप डीप फेक्स के इंपैक्ट को कम कर सकते हो, ठीक है ना। तो ऑथर ने कहा कि जो इसकी स्टार्टिंग हुई थी, जो डीप फेक्स की स्टार्टिंग हुई थी एक्चुअली में, वो हुई थी when it started targeting women. तो वुमेन को टारगेट करने के लिए स्टार्ट किया गया था, उनकी इमेजेस को मॉर्फ किया गया था। पोर्नोग्राफिक कंटेंट के लिए सबसे पहले इसका स्टार्टिंग हुआ था, पोर्नोग्राफिक कंटेंट के लिए। तो क्योंकि इमेजेस को चेंज किया जा सकता है, मॉर्फ किया जा सकता है, तो पोर्नोग्राफिक कंटेंट बनाया जाने लगा था। Women were intimidated, they were threatened and बहुत ज्यादा साइकोलॉजिकल हार्म जो था विमेन को वो पहुंचना शुरू हो गया था because of these deep fakes. Deep fakes can depict a person indulging in anti social behaviour, saying vile things. आप कुछ भी करवा सकते हो। डीप फेक से आप ये दिखा सकते हो कि कोई व्यक्ति बहुत उल्टी सीधी चीजें बोल रहा है, कोई भी व्यक्ति बहुत ज्यादा एंटी सोशल बिहेवियर कर रहा है, and that can sabotage the reputation of the person for life. जो उस व्यक्ति की पर्सनल रेपुटेशन है उसको सैबोटाज कर सकते हैं लाइफ टाइम के लिए। Some people might commit suicide as well, ये भी इसका इंपैक्ट ही होगा ना कि कुछ लोग तो अपनी इमेज अगर उनकी चली गई because of deep fakes only मान लो, लेकिन that will also what will happen, that will, uh, that might create, uh, ऐसी कंडीशन कि वो सुसाइड कर लें, और फिर आप क्या करोगे। So these are all the impacts of deep fakes. Deep fakes can cause short and long term social harm and accelerate the already declining trust in news और मीडिया। तो जो ऑलरेडी डिक्लाइनिंग ट्रस्ट है उसको और ज्यादा डिक्लाइन कर सकते हो बाय यूजिंग डीप फेक्स, एंड, uh, जो लोगों को बहुत ज्यादा साइकोलॉजिकल और फिजिकल हार्म भी आप पहुंचा सकते हो, ठीक है ना। So basically all these things are there. कुछ लोगों की लाइवलीहुड इमेज, लाइवलीहुड ही लॉस हो जा, लॉस हो जाती है because of the deep fakes. आप उनकी इमेज इतनी ज्यादा डिटरेट कर सकते हो कि उनकी, उनको नौकरी ना मिले, उनको काम ना मिले, ये सारी चीजें भी की जा सकती हैं। A high quality deepfake can project compelling false information. बहुत ज्यादा फॉल्स इंफॉर्मेशन आप बना सकते हो, फॉल्स एविडेंसेस बना सकते हो बाय यूजिंग डीप फेक्स। अगर आप डीप फेक्स का यूज करते हो तो फॉल्स एविडेंसेस और गलत व्यक्ति को कन्विक्ट घोषित करवा सकते हो। तो all these things can be done.
Now, what are the major solutions? To defend the truth and secure freedom of expression, we need a multi-stakeholder and multi-modal approach. सबसे पहली चीज कि एक मल्टी स्टेक होल्डर और मल्टी मॉडल अप्रोच अपनानी पड़ेगी। हम सभी को एक्ट करना पड़ेगा रिस्पॉन्सिबली। कोई भी चीज आए, जैसे अपन क्या करते हैं, कोई भी चीज आई, अपन ने उसको ये नहीं देखा कि वो सही गलत, उसको फॉरवर्ड कर दिया, 100 लोगों को भेज दिया, 15 लोगों, 20 लोगों को भेज दिया। इंफॉर्मेशन बहुत जल्दी इस तरह से ट्रेवल करती है। तो आपको एक responsible citizen, responsible stake holder की तरह एक्ट करना पड़ेगा। Multi stakeholder, multi modal approach से ही, कोलैबोरेशन के थ्रू ही, कलेक्टिव टेक्निक्स के थ्रू ही आप इन सब चीजों को रोक सकते हो। लेजिस्लेटिव रेगुलेशंस होने की जरूरत है। आप पॉलिसीज बनाओ, आप लॉ बनाओ अगेंस्ट डीप फेक्स। टेक्नोलॉजी में इंटरवेंशन करो, टेक्नोलॉजी में डेवलपमेंट करो ना कि आप में अगर इमेज को, ओरिजिनल इमेज को थोड़ा सा भी चेंज कर दिया तो वो चीज पकड़ लेगा। या अगर कोई ऐसी टेक्नोलॉजी बनाओ ना कि जैसे कोई भी आर्टिकल अगर चेंज होता है तो आप उसको पकड़ लेते हो ना कि एडिट किया गया है, मॉडिफाई किया गया है। तो आप डीप फेक्स के लिए भी ऐसा करो कि कुछ टेक्नोलॉजिकल इंटरवेंशन डालो कि अगर कोई ओरिजिनल इमेज में थोड़ा सा भी एडिटिंग हुआ है अलग से तो वो चीज पता, पता चल जाए, किसी वीडियो में एडिटिंग हुआ है, ठीक है ना। तो all these things should be done in order to avoid the deep fakes. Then media literacy for consumers. Author ने कहा है कि media literacy for the consumers and journalist is the most effective tool to combat disinformation. Disinformation को रोकने के लिए मीडिया लिटरेसी भी बहुत जरूरी है। आप लोगों को पहले तो अवेयर करो, उनको बताओ कि किस तरीके की चीजें मान्य होगा, किस तरीके की चीजें नहीं मान्य होगा, ठीक है ना। फिर तभी लोग डेसिफर कर पाएंगे कि क्या सही है क्या गलत है। Deep fakes can be used to damage reputations, to fabricate evidences, to defraud the public and to undermine the trust in the democratic institutions. तो आप इनमें से कोई भी चीज डीप फेक्स के थ्रू कर सकते हो। बहुत ज्यादा बड़ी थ्रेट है डीप फेक्स एंड इसलिए उनको रोकना बहुत ज्यादा जरूरी भी है। So let's move ahead. I hope you got clarity regarding the editorials, आपको समझ में आ गया होगा। आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं। India Central Asian republics call for destruction of terror safe havens. अब यहां पे बेसिकली सेंट्रल एशियन जो कंट्रीज हैं, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, उज्बेकिस्तान, ये सारी जो कंट्रीज हैं आपकी, ये सेंट्रल एशियन कंट्रीज कहलाती हैं। अब इनकी मीटिंग हो रही थी इंडिया के साथ, सेकंड मीटिंग थी इंडिया सेंट्रल एशिया डायलॉग की। ओके, मैंने बताया ना कि इंडिया वाले डायलॉग बहुत करते हैं, पैसा भी दो वो, वो जरूरी है। इस, इस केस में दिया है, मैं आपको बताऊंगा कितना दिया है, यहां पे दिया है। ये इंडिया सेंट्रल एशिया डायलॉग हुआ था अभी रिसेंटली, उसमें सेंट्रल एशिया और इंडिया ने मिलकर के डिफ-, डिफ-, अ, वो कहा है कि जो, अ, टेरर सेफ हेवन्स है उनको डिस्ट्रॉय करने की जरूरत है, टेरर सेफ हेवन्स को डिस्ट्रॉय करने की जरूरत है। इसके साथ इंडिया ने एक और चीज अनाउंस की कि वो एक billion dollar line of credit देंगे, एक billion dollar line of credit provide करेगा India to the Central Asian countries. ये इंपॉर्टेंट चीज है, one billion dollar, uh, line of credit will be provided To Central Asian countries by India. So this is a very good thing. Central Asia ने वहीं चाबहार पोर्ट की तारीफ भी की कि इंडिया ने बहुत अच्छा किया कि because Chabahar port का जो मेन मोटिव है बनाने का वो क्या है, it is a passage to Central Asia. Central Asia के लिए ही तो रास्ता ढूंढ रहा है इंडिया, इसीलिए तो उसने ईरान वाला रूट पकड़ा है, है ना। तो बेसिकली इसलिए सेंट्रल एशियन कंट्रीज ने तारीफ भी की थी इंडिया की, because they are trying to, uh, cooperate with the, uh, Central Asian countries and they are trying to develop a, uh, fruitful relation with the Central Asian countries. तो that is the reason why they started appreciating India as well. आगे मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स है। You can move with me. IT ministry working comply, working to comply with CIC orders on Aarogya Setu. अब हुआ क्या था, अभी एक आरटीआई गई थी आरोग्य सेतु के बारे में, जिसमें एक बड़ा ही, आ, उटपटांग सा रिस्पॉन्स आ गया गवर्नमेंट की तरफ से कि उनको यही नहीं पता कि एनआई ये आरोग्य सेतु ऐप का, ऐप को, ऐप को बनाने वाले कौन है, ठीक है ना, ये उनको पता ही नहीं था। ये आरटीआई का रिस्पॉन्स आ गया था। उसके बाद थोड़ा झड़प लगाई सीआईसी ने और तब जाके अभी उन्होंने ये कहा है कि, अ, app had been developed by National Informatics Centre. जो आरोग्य सेतु ऐप है it has been developed by National Informatics Centre in collaboration with volunteers from industry and academia. तो ये अब उन्होंने बताया है कि एक्चुअली में NIC plus volunteers from industry and academia, तो यहाँ इन लोगों ने मिलकर के ये ऐप बनाया है। तो this is what was done. और ये चीज अभी आरटीआई के थ्रू पूछी गई थी, तब, तब नहीं बता रहे, तो पहले ही बता देते। ISRO to launch satellite EOS zero one on November 7। मैं आपको इन स-, इनके बारे में डिटेल में थोड़ा नोट्स से बता देता हूँ, मैंने नोट्स यहाँ पे बना ली है, so let me tell you from the notes as well, है ना, वो ज्यादा बेटर रहेगा। एक बार अपन रिवाइज करते हुए चलते हैं, है ना, रिवाइज करते हुए चलते हैं क्या क्या हमने पढ़ा है। अ, मैप ऑफ द डे मैंने आपको फ्रांस का मैप दिखाया था, फ्रांस वाला रीजन पूरा उसका फिजिकल मैप दिखाया, जिसमें मैंने आपको बताया आइबेरियन पेनिनसुला बताया, स्पेन पोर्चुगल वाला रीजन, पिरेनीज वाला बताया, ये सब चीजें बता दी थी, है ना। और ये असर रिपोर्ट के बारे में हमने देख ही लिया है, ग्रीन क्रैकर्स देख लिया। सेंट्रल एशिया का भी मैप मैं आपको थोड़ा दिखा देता हूँ। इनको सेंट्रल एशिया पर हमने न्यूज डिस्कस किया ना, तो कजाकिस्तान ही आपको बीच में दिख रहा होगा, ये नीचे किर्गिस्तान है, ये येलो में उज्बेकिस्तान है, फिर ये ऑरेंज में तुर्कमेनिस्तान है, और ये ब्राउन में आपका ताजिकिस्तान है, ठीक है ना। ऊपर येलो में रशिया भी है, रशिया के साथ बॉर्डर कजाकिस्तान, बिल्कुल बीच में कजाकिस्तान पड़ रहा है। कजाकिस्तान उधर साइड देखो चाइना को भी टच कर रहा है। फिर किर्गिस्तान है, कजाकिस्तान के जस्ट नीचे किर्गिस्तान है, किर्गिस्तान के नीचे ताजिकिस्तान है, कजाकिस्तान के नीचे उज्बेकिस्तान भी है, और कज-, उज्बेकिस्तान के साथ जुड़ा हुआ तुर्कमेनिस्तान भी है, ठीक है ना। तो ये भी आपको याद रखना है। <coughs> सॉरी, आगे मूव करते हैं, जो एक्स्ट्रा है वो तो मैं आपको बताऊंगा ही। इसरो ने लॉन्च किया ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट, लॉन्च करेगा observation satellite E O S zero one on November seven. E O S zero one क्या है? Basically it is intended for applications in agriculture, forestry and disaster management. तो याद रखिएगा ये एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए याद रखिएगा ई ओ एस जीरो वन। अगर आपसे पूछे E O S zero one ISRO launch करेगा किसके लिए करेगा, तो लॉन्च करेगा ये एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री और डिजास्टर मैनेजमेंट के लिए, ठीक है ना। इंपॉर्टेंट चीज है। P S L V C forty nine rocket से, रॉकेट के थ्रू ये जाएगा, P S L V C forty nine rocket के थ्रू, और श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश यहाँ से ये किया जाएगा। It is the first launch by the Indian Space Research Organisation since the COVID nineteen introduced lockdown. Lockdown के बाद का ये पहला लॉन्च होगा जो इसरो करेगा E O S zero one. Main purpose याद रखना, मेन पर्पस इसका है agriculture, forestry, disaster management. Agriculture, forestry और डिजास्टर मैनेजमेंट इसका मेन है, ठीक है ना। अब थोड़ा एक्स्ट्रा चीजें मैं आपको बताता हूं जो न्यूज में आज नॉर्मल न्यूज़पेपर में जब आप पढ़ेंगे तो वहां आपको नहीं मिलेगी। Supreme Court asks government to find some solution to bring home Indians in Kuwait. जो कुवैत में इंडियंस हैं उनको वापस इंडिया लाने के लिए कुछ सोल्यूशन निकालने के लिए सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट को कहा है। अब मोस्टली जो ये वर्कर्स हैं कुवैत में, ये ब्लू कॉलर जॉब्स में है। तो मैं नॉर्मली आपको बताता हूँ ब्लू कॉलर जॉब्स क्या होती हैं। ब्लू कॉलर वर्कर होता है, एक टर्म है which is used to refer a member of the working class who performs manual labour and earns an hourly wage. तो बेसिकली ये जो टर्म है ब्लू कॉलर जॉब, ये यूज किया जाता है to refer member of a working class who performs manual labour and earns, earns hourly wage. तो इस तरीके से जो उसको डेली वेज में काम करते हैं, एक तरीके से जो वर्किंग क्लास के लोग होते हैं, मैनुअल लेबर वाला काम करते हैं, वो ब्लू कॉलर वर्कर्स कहलाते हैं। ब्लैक कॉलर वर्कर्स भी होते हैं। Black collar workers basically are used to refer workers in the mining और ऑयल इंडस्ट्री, ठीक है ना, ऑयलिंग इंडस्ट्री में। कुछ लोग इसको ये भी कहते हैं कि ब्लैक मार्केटिंग एक्टिविटीज में जो है वो भी ब्लैक कॉलर वर्कर्स हैं। कुछ लोग इसको माइनिंग और ऑयल इंडस्ट्री से भी जोड़ते हैं। फिर एक व्हाइट कॉलर जॉब भी होता है। व्हाइट कॉलर जॉब मतलब कि जो ऐसे पर्सन हैं वो who perform professional desk managerial administrative work जो परफॉर्म करते हैं, व्हाइट कॉलर जॉब कहलाता है, ठीक है ना। पिंक कॉलर जॉब्स भी हो सकता है। पिंक कॉलर जॉब मतलब वो जॉब जो बेसिकली वुमेन स्पेसिफिक माने जाते हैं, ऐसे जॉब जो वुमेन स्पेसिफिक माने जाते हैं वो पिंक कॉलर जॉब्स होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे मैंने देखा कि कुवैत की न्यूज थी तो आपको कुवैत का मैप दिखा दिया जाए, है ना। इसी तरीके से तो सीखेंगे अपन। कुवैत का मैप अगर आप देखो तो कुवैत यहाँ पे ऊपर देखो, उसके साथ इराक जुड़ा हुआ है, इधर यहाँ आपको दिख रहा होगा सऊदी अरेबिया जुड़ा हुआ है। वाटर बॉडी में यहाँ पे देखो जस्ट कुवैत वे है, कुवैत बे, पर्शियन गल्फ है ही, है ना, पर्शियन गल्फ आपको दिख ही रही होगी। कुवैत सिटी इसकी कैपिटल है, दिख रहा है। ऊपर इधर यहाँ बुबियान आइलैंड भी है, देखो बुबियान आइलैंड भी यहाँ आपको दिख रहा होगा और वारबा आइलैंड भी दिख रहा होगा। नाम दिख रहा है बुबियान आइलैंड और वारबा आइलैंड। तो these are the locations which are near about Kuwait only. तो आपको ये सब चीजें दिख रही होंगी। I hope you got clarity regarding that as well. तो फिर से एक बार मैप आप लोग देख लो, दो सेकंड के लिए आपको टाइम दे देता हूं मैं, आप देख लिया करो इस चीजों को।
ठीक है, तो आगे देख लेते हैं अपन, आगे मूव की, आगे की तरफ मूव करते हैं, देखते हैं और क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आइटम्स हैं। Centre unveils new norms for awarding bodies assessment agencies to boost skilling ecosystem. तो अब सेंटर एक नया नॉर्म निकाल रहा है जो कि बॉडीज को, असेसमेंट एजेंसीज को, अ, अवार्ड करा किया जाएगा, है ना। तो guidelines are basically aimed at boosting the skilling ecosystem in the country. Country में जो स्किलिंग इकोसिस्टम है उसको बढ़ाने के लिए किया जा रहा है। ये मिनिस्ट्री है ministry of skill development and entrepreneurship, जो कि एनसीवीईटी के साथ मिलकर के काम कर रही है। Ministry of skill development and entrepreneurship किसके साथ मिलकर के? एनसीवीईटी। अब एनसीवीईटी आप बोलेंगे क्या है? एनसीवीईटी है आपका national council for vocational education and training. ये देखो लिखा हुआ है national council for vocational education and training. ये ministry of skill development and entrepreneurship ने 2018 में इसको नोटिफाई किया था इसके बारे में, ठीक है ना। Ministry of skill development and entrepreneurship ने 2018 में ही इसके बारे में नोटिफाई कर दिया था। एनसीवीईटी बेसिकली क्या है, जो existing national skill development agency थी एनएसडीए और national council for vocational training थी एनसीवीटी, उन दोनों को सबस्यूम कर लिया, ठीक है, एनसीवीईटी बना दिया उससे, national council for for vocational educational and training, इन दोनों को मर्ज करके एनएसडीए आपका नेशनल स्किल डेवलपमेंट एजेंसी था और national council for vocational training था, इन दोनों को मर्ज करके बना दिया और अब एक सिंगल रेगुलेटर की तरह काम कर रहा है। 2018 में minister of skill development and entrepreneurship ने इसको नोटिफाई किया था, ठीक है ना। ये 4 नवंबर 2019 से वर्किंग में है, ठीक है ना, 4 नवंबर 2019 से वर्किंग में है और ये भी आप याद रखिएगा। Institutions of eminence, institutions of eminence process to be mapped with world university rankings. अब एजुकेशन मिनिस्टर ने कहा है कि जो इंस्टीट्यूशंस ऑफ एमिनेंस है उनको पता लगाने का जो प्रोसेस है वो उनकी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स के थ्रू किया जाएगा, उनकी वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स के थ्रू किया जाएगा। अब वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स मतलब जो ये, अ, क्वासिडिला रैंकिंग होती है ना, क्यूएस रैंकिंग जिसको हम बोलते हैं, और टाइम, टाइम्स हायर एजुकेशन बोलते हैं, तो ये आपका एक क्यूएस रैंकिंग होता है और एक आपकी होती है टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग। तो इन दोनों रैंकिंग्स के बेसिस पे किया जाएगा। अब आप सबको पता होना चाहिए कि जो एजुकेशन मिनिस्ट्री है उसने इंस्टीट्यूट ऑफ एमिनेंस स्कीम को लॉन्च किया था 2018 में। 2018 में eminence, institute of eminence scheme को लॉन्च किया गया था और उसके अकॉर्डिंग 20 इंस्टीट्यूशन सेलेक्ट किए गए थे, 10 पब्लिक 10 प्राइवेट के, जो कि इंजॉय करेंगे complete academic and administrative autonomy. तो complete academic and administrative autonomy enjoy करेंगे ये 20 इंस्टीट्यूशन जिनको सेलेक्ट किया गया था। तब इनका सिलेक्शन क्राइटेरिया ये नहीं था, अब इनका सिलेक्शन क्राइटेरिया बोल रहा है कि जो अगर अच्छा परफॉर्म करेगा, जिसकी रैंकिंग अच्छी होगी, उसको हम सेलेक्ट किए करेंगे, ठीक है ना।
The world's women 2020 trends and statistics, तो वर्ल्ड्स वुमेन 2020 ये क्या है? ये एक रिपोर्ट है, स्टैटिस्टिक्स, ये ट्रेंड्स एंड स्टैटिस्टिक्स रिपोर्ट है। इसको रिलीज किसने किया है? रिलीज किया है इसको स्टैटिस्टिक्स डिवीजन ने of the United Nation Department of Economic and Social Affairs, UNDESA बोलते हैं। World's women 2020 trends and statistics report. अगर आपसे कोई पूछे world's women 2020 trends and statistics report किसने निकाला है, तो यूएनडेसा। यूएनडेसा क्या है? United Nation Department of Economic and Social Affairs. Report produce की जाती है हर पांच साल में, सिंस 1990, 1990 से स्टार्ट हुआ था, ठीक है ना। और ये डेटा देता है regarding the state of gender equality world wide. तो यूएनडेसा की रिपोर्ट है, जेंडर इक्वालिटी के बारे में है ये, वर्ल्ड्स वुमेन 2020, याद रखिएगा world's women 2020 trends and statistics report, ठीक है ना। अगला है national conference on vigilance and anti corruption. तो मैंने पहले ही बताया था कि प्राइम मिनिस्टर ने इनॉग्रेट किया national conference on vigilance and anti corruption. Organise कौन करता है इसको? सीबीआई ऑर्गेनाइज करता है। एम क्या है? To raise the awareness and reaffirm India's commitment to promote integrity and probity in public life. आपके लिए क्वेश्चन ये है कि प्रोबिटी क्या है? Do tell me in the comment section below कि प्रोबिटी क्या होता है। थीम इस बार की क्या थी? थीम थी vigilant India prosperous India. Theme थी vigilant India and prosperous India. 27 October से ये शुरू होता है, याद रखिएगा 27 अक्टूबर से शुरू हुआ है, ठीक है ना। Infantry day, what is this infantry day? तो इन्फेंट्री डे जो है वो आपका 27 अक्टूबर को ही सेलिब्रेट होता है every year to mark the landing of the first Indian infantry soldiers in Jammu and Kashmir. First land infantry soldiers Jammu Kashmir में लैंड हुए थे। First landing of the first Indian infantry soldiers in Jammu Kashmir 27 October को इन्फेंट्री डे सेलिब्रेट किया जाता है, ठीक है ना। Basically it is to defend the India from external aggression, any type of external aggression. Let's see कि क्या क्या चीजें मैंने डिस्कस की। तो सबसे पहले मैप ऑफ द डे में आपको मैंने बताया ये पूरा मैप, ये तो मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है एक बार रिवीजन में भी। तीन क्वेश्चन बताए, Shahid Beheshti port, Gulf of Oman, skill India app, ministry of skill development entrepreneurship, max M A C S six four seven eight, एक न्यू वेराइटी ऑफ वीट जो कि हाई यील्डिंग है, ये बताया। अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट ने इसको बनाया है, याद रखिएगा। अगरकर रिसर्च इंस्टीट्यूट खुद ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है जो कि department of science and technology के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट चीज है। और इसने बनाया है, महाराष्ट्र का इंस्टीट्यूट भी है और वहीं बनाया। असर रिपोर्ट के बारे में बताया आपको, 20% रूरल स्टूडेंट जो है उनके पास बुक्स नहीं है। केवल एक ऐसा बच्चा है 10 में से जिसके पास ऑनलाइन क्लासेस की एक्सेस है, ये असर रिपोर्ट ने बताया है। असर रिपोर्ट एक रूरल सर्वे है, देखो यहाँ लिखा है nation wide rural education and learning का सर्वे है, एनजीओ प्रथम निकाल रहा है, 15 सालों से निकाल रहा है। ये सब मैंने आपको चीजें ऑलरेडी बता दी। इस बार फोन के माध्यम से ये सर्वे किया गया है।
ग्रीन क्रैकर्स का मैंने आपको बताया, उसके मैंने सारे आपको पॉलिटेंट्स बताए थे, तो वो एक बार और लिख लेना, बैरियम क्रोमेट, पोटेशियम क्रोमेट, ये सब चीज़ें जो मैंने लिखाई थी, ठीक है ना, ठीक है, एंटीमनी सल्फाइड ये भी बताया था। फिर इसके बाद सेंट्रल एशिया मैंने आपको बताया, सेंट्रल एशिया ने सेफ हेवंस को रोकने के लिए कहा है। मैप मैंने आपको दिखा दिया जिसमें Kazakhstan, Russia, Turkmenistan, Uzbekistan, Kyrgyzstan, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बताई। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कुवैत से इंडियंस को वापस लाने का सोल्यूशन निकालो, वो ब्लू कॉलर जॉब्स में वहाँ बेसिकली हैं, वो मैंने आपको बताया। कुवैत का मैप दिखाया कि कुवैत है, ऊपर इराक है, नीचे देखो सऊदी अरेबिया है, कुवैत सिटी कैपिटल है, कुवैत बे वाटर बॉडी है, बुबियान आइलैंड, वारबा आइलैंड यहाँ पे आपको दिख रहा होगा, पर्शियन गल्फ यहाँ पे आपको दिख रही होगी, ठीक है ना। तो ये मैंने आपको दिखाया। फिर इसके बाद सेंटर ने स्किल और इसको इंस्टीट्यूशंस के जो उसको बूस्ट करने के लिए नई गाइडलाइंस निकाली है। ये गाइडलाइंस एनसीवीईटी के साथ मिलकर के उन्होंने निकाला है, ठीक है ना। एनसीवीईटी क्या है मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया। एनसीवीईटी क्या है, आपका national council for vocational education and training है। MSD minister of skill development and entrepreneurship ने उसको 5 दिसंबर 2018 को बनाया था। और ये बेसिकली एनएसडीए जो नेशनल स्किल डेवलपमेंट एजेंसी है और national council for vocational training है, इन दोनों को सबस्यूम करके बनाया गया, ठीक है ना। फिर आईओई में मैंने आपको एक बताया कि जो इसकी रैंकिंग है ये वर्ल्ड रैंकिंग को देख करके किया जाएगा। और world women 2020 trends and statistics report के बारे में बताया, कौन निकालता है, कैसे निकालता है। National conference on vigilance and corruption के बारे में बताया। ISRO E O S zero one satellite launch करेगा 7 नवंबर को, ये बताया। उसके क्या क्या काम है बताया आपको, डिजास्टर, डिजास्टर मैनेजमेंट करेगा, एग्रीकल्चर, फॉरेस्ट्री, इन्फेंट्री डे, ये सारी चीजें मैंने आपको बताई, ठीक है ना। मैप ऑफ द डे भी आज फ्रांस का था, ये सब, सब चीजें आपको बता दी हैं। एडिटोरियल में हमने हैप्पीमान जैकब का आर्टिकल देखा, जिसमें इंडो पैसिफिक क्वाड के बारे में पढ़ा था, बहुत प्यारा आर्टिकल था, उसको दोबारा एक बार पढ़ लेना, सुन लेना अगर आपको समझ में नहीं आया। I hope आपको समझ में आ गया होगा, काफी डिटेल में बताया था मैंने। इसके अलावा डीप फेक्स के बारे में बताया, डीप फेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है, जरूर उस आर्टिकल को पढ़ना, काफी प्यारा आर्टिकल है। और टू प्लस टू डायलॉग के बारे में बताया। तो that is it for the day friends, I hope you like our video. Please do like, share, subscribe, keep loving us, keep sharing us. Thank you and have a nice day.